हेलो फ्रेंड्स, Rojgarsindia के ऑफिशियल चैनल में आपका स्वागत है। आज के मैं इस वीडियो में बताऊंगा जो कि वैकेंसी निकली हुई है Delhi subordinate service commission board DSSSB में जो कि वैकेंसी निकली हुई है TGT, patwari, LDC and other post है जो कि रिक्वायरमेंट है। इसमें जो कि आपके फॉर्म जो कि पच्चीस पाँच दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट हो गए, चौबीस छः दो हज़ार इक्कीस तक भरे जाएंगे, जिसमें जनरल ओबीसी की फ़ीस जो कि सौ रुपये रखी गई है, एस सी एस टी की और पीएच कैंडिडेट के लिए कोई भी फीस नहीं है और फीमेल कैंडिडेट कोई भी कैटेगरी की होंगी उनके लिए कोई भी फीस नहीं रखी गई है। और जो कि उम्र का क्राइटेरिया है जिसको आपका जो कि बत्तीस तक है, अठारह सत्ताईस मतलब सभी पोस्टों के लिए अलग अलग है। तो इसमें जो कि टोटल पोस्ट जो कि है सात हज़ार दो सौ छत्तीस जो कि पोस्टें हैं और इसमें जो कि किस तरह से आपको इसे ऑनलाइन अप्लाई करना है इस वीडियो में आपको बताऊंगा। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, जिससे गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई भी इन्फॉर्मेशन या अपडेट सबसे पहले आपको मिल सके। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, हमें अपने मोबाइल या कंप्यूटर में अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, जिसमें आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद आपको गूगल पे आपको टाइप करना है D S S B online dot N I C dot in, यह आपको यहाँ पे टाइप करना है गूगल पे। उसके बाद आपके सामने आ जाएगा DSSB लिखा हुआ, इस पर आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद आप किसी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप यहाँ पर आ जाएंगे, जो कि A R S online application registration system है। यहाँ पे जो कि करंट में जो कि वैकेंसी चल रही है उसकी सभी यहाँ डिटेल आ जाएगी, जो कि जितनी भी पोस्टें हैं सभी यहाँ पे आपको दिखाने लग जाएगी। उसके बाद क्या करना है आपको, यहाँ पे जो कि आप नए नए हैं तो आपको क्या करना है, इसमें रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो पहला ऑप्शन मिल जाता है क्लिक फॉर न्यू रजिस्ट्रेशन, तो न्यू रजिस्ट्रेशन पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे न्यू रजिस्ट्रेशन पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का फॉर्मेट आपके आ जाएगा। इसमें जो कि चार पॉइंटेज हैं पॉइंट हैं, आपको आराम से तरह से पढ़ लेना है। इसमें ध्यान रखने वाली बात है जो कि स्टार मार्क वाले सारे डिटेल आपको भरना मैंडेटरी है, मतलब आपको ज़रूरी भरना है। और रोल नंबर की बात यहाँ ध्यान दी जो कि मार्कशीट में जो कि आपके रोल नंबर है उसमें ध्यान रखना है, केवल आपको मतलब इन वर्डों का यूज नहीं लेना है। जैसे आपकी मार्कशीट में ए बी सी डी के अल्फ़ाबेट के कोई डिजिट है तो वो यूज में नहीं लेनी है आपको, केवल उनकी जो कि संख्याएँ हैं उनको ही यूज लेनी है, जिसमें आपको सेकंड में एग्जांपल में बताया हो कि इस तरह से आपको यूज लेना है। इस तरह से सब लेने के बाद आपको अपनी सभी चीज़ें यहाँ पे पढ़ लेनी है, वेरियस पासवर्ड जनरेट करना है, सारी चीज़ें इसमें लिखी हुई है। उसके बाद हम नीचे आ जाते हैं पहले रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में। सबसे पहले क्या करना है आपको अपना नाम, आपको अपना यहाँ पे पूरा नाम डालना पड़ेगा जो कि दसवीं की मार्कशीट में आपको दिया हुआ है, आपने जो कि कराया। उसके बाद आपको दोबारा अपना नेम आपको इसमें डाल देना है, जो कि वेरीफाई कर लेगा कि आपका हाँ सही तरह आपने नाम डाला है। उसी तरह आपका आता है date of birth. Date of birth पे आपको इसमें चूज़ कर लेना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पे ऑप्शन में आपको मिल जाएंगे यहाँ से, और इसमें महीना आपको मिल जाएगा और डेट यहाँ पे आपको मिल जाएगी। इसी तरह सेम सेकंड में भी आपको यही करना है, डेट ऑफ बर्थ आपको सेलेक्ट करनी है और वेरीफाई पूरी कर लेनी है। उसके बाद आगे आते हैं एंटर या रोल नंबर। आपको क्या करना है, अपने दसवीं के रोल नंबर आपको यहाँ पे डालने हैं और ध्यान में रखना है आपको सर्टिफिकेट नंबर नहीं डालना है, आपको यहाँ पे रोल नंबर डालना है। उसके बाद फिर से आपको रोल नंबर आपका इसमें डाल देना है दसवीं का। सेलेक्ट आपने किस ईयर में से पासिंग किया था वो पासिंग ईयर भी आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आता है री सेलेक्ट, वापस आपको यहाँ पे जो कि जिस ईयर में आपने पास किया है यहाँ से आप सेलेक्ट कर पाएंगे। जैसे कि आपने सेलेक्ट कर लिया, जैसे कि आपने पास किया है इसे 2015 में तो 15 यहाँ पे जिस तरह से भी आपको इसमें डालेंगे वैसे डाल सकते हैं। जैसे मैंने डाल दिया। उसके बाद सेलेक्ट या जेंडर, जैसे मेल है, फीमेल है या ट्रांसजेंडर है तो वो ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो मेल है तो मेल सेलेक्ट कर लीजिए, फीमेल है तो फीमेल है, ट्रांसजेंडर है ट्रांसजेंडर सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद दोबारा आपको सेलेक्ट करना है, सेलेक्ट करने में आपको वही ऑप्शन यहाँ मिल जाएगा, सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेशनलिटी इंडियन ऑटोमेटिक यहाँ पे आ जाएगी। उसके बाद अगर अदर कंट्री से भी है तो उसमें कर लेना है। उसके बाद हम नीचे आते हैं। उसके बाद आता है आपके फादर का नेम, जो कि आपके दसवीं की मार्कशीट में जो कि आपके फादर का नाम दिया हुआ है, फादर का नेम यहाँ डालना है। उसके बाद पूरा डालने के बाद उसके बाद फादर का नाम फिर से आपको डाल देना है। उसी तरह आपको अपनी मदर का नेम पूरा डालना है जो कि दसवीं की मार्कशीट में है। उस फिर आगे आपको मदर का दोबारा नेम डालना है। उसके बाद अगर अगर कोई आपके स्पुनिश नेम है, अगर आपके शादी हो चुकी है तो आपको इसमें डालना है। पर यह ध्यान में रखना है कि आपको मिस्टर मिस्ट्रेज कुमार अगर आपके मार्कशीट में ये सब कुछ लिखा हुआ है तो आपको ये यूज में नहीं लेना है, केवल आपको नाम डालना है, मिस्टर विस्टर कुछ नहीं, मिसेज कुछ भी नहीं डालना है। ये आपको ध्यान में रखने वाली बात है। उसके बाद इस अगर फिर से आपको डाल देना है, स्पून नेम डाल देना है, अगर है तो डाल देना है, तो खाली छोड़ देना है। ध्यान में आपको ये रखना है, खाली स्टार वाले ही आपको ही भरना जरूरी है, नहीं तो आप उसको और चीज़ को खाली आप छोड़ सकते हैं। उसके बाद जाता है आपका मोबाइल नंबर, आपको अपना दस डिजिट का मोबाइल नंबर आपको डालना पड़ेगा। डालने के बाद आपको फिर से अपना दसवीं का वो मोबाइल नंबर आपका अपना पूरा डालना होगा। उसके बाद आपका आता है अपना मेल आईडी, आपको अपना मेल आईडी जो कि आपने बना हुआ है वो आपको यहाँ पे पूरा डाल देना है। उसके बाद फिर से आपको मेल आईडी यहाँ पे डाल देना है। डालने के बाद आपको क्या होगा, एक ओटीपी आएगा आपके मोबाइल पे और या और आपके इस पर आपके मेल आईडी पे, उसको आपको डाल के वेरीफाई कर लेना है। क्योंकि मान लो एक बार आपका रजिस्ट्रेशन हो रहा है तो आपको रजिस्ट्रेशन में कर लेना है। उसके बाद जाता है ये नीचे आ जाता है आपका do you have a Aadhaar card ID, अगर आपके पास आधार आईडी है तो येस कर देना है, अगर नहीं है तो नो आपको कर देना है। अगर येस है तो है डाल देना है। यहाँ पे आपको अपना आधार नंबर डालना है, फिर से पूरा जो कि आपका पूरा बारह डिजिट का आधार नंबर यहाँ पर डालना है। फिर से आपको इसमें आधार नंबर अपना बारह डिजिट का पूरा डाल देना है। Enter as a Aadhaar number मतलब नाम जो कि आपका आधार कार्ड में जो कि नाम दिया हुआ है वो स्पष्ट रूप से आपको इसमें डाल देना है। उसके बाद फिर से आपको अपना आधार कार्ड नंबर आपको फिर से आपका जो कि नाम है वो आपको इसमें से डाल देना है। इस सब डालने के बाद यहाँ पे आपको क्या करेगा, जो कि आप आईडी अपलोड कर रहे हैं यहाँ पे सब लिखा हुआ है जो कि अपलोड पचास I D resolution PAN card driving licence, मतलब जो भी आप इसमें आप जो कि आप अपलोड कर रहे हैं, जैसे कि मान लीजिए आपने अभी आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको चूज़ करके अपना आधार कार्ड अपलोड करना पड़ेगा। इसमें आपको साइज़ बता रखी है पंद्रह से लेकर साठ के बी तक आपको इसमें अपलोड करना है। इसके लिए मैं क्या एक वीडियो बना दूंगा जिसमें कि आपको उस फोटो की रिसाइजिंग किस तरह करनी है ये सभी के लिए आपको एक वीडियो बना दूंगा, तो उसमें आप देख पाएंगे किस तरह से आपको रिसाइजिंग करनी है। उसके बाद आपका आता है अगला प्रोसीजर कि आपको अपना पासवर्ड, आपको अपना एक पासवर्ड जनरेट कर रहा है। पासवर्ड में क्या होगा कि ए बी सी डी का एक बड़ा अक्षर होना चाहिए, एक छोटा अक्षर अक्षर होना चाहिए, मतलब आप कुछ भी डाल सकते हैं, और अल्फ़ाबेटिक भी आपको यहाँ डालना पड़ेगा, और स्पेशल कैरेक्टर आपको यूज करना पड़ेगा। जैसे कि मान लीजिए आपका नाम राम है तो आपको आर मान लीजिए, आर बड़ा रख लीजिए, एम छोटा रख लीजिए, एम फिर at the rate one two three कर दीजिए, तो ये एक तरीका सही पासवर्ड हो जाएगा। उसी तरह सेम पासवर्ड आपको डाल देना है वापस जो आपके ऊपर डाला। उसके बाद आपको अंडरस्टैंड आपने सारी डिटेल पढ़ ली है तो इस पर टिक करना है और प्रीव्यू पे क्लिक कर सकते हैं और देख सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ पे इस पर टिक करके और सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। इसके बाद क्या होगा, आपका ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस जो कि है आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आप अपन फिर से अपने डैशबोर्ड पे वापस पीछे आ जाएंगे। उसके बाद जो कि आपका रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। उसके बाद क्या करना है, आपको click to sign to sign in, आपको साइन इन पे यहाँ पे क्लिक करना है सेकंड वाले ऑप्शन पे। उसके बाद लॉगिन करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना होगा। डेट ऑफ बर्थ आपको इसमें डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ पूरा डाल देंगे इसमें। आपके पास आपको दसवीं का रोल नंबर डालना है और जिस ईयर में आपने उसे पास किया था वो भी आपको यहाँ डाल देना है। उसके बाद आपका आता है पासवर्ड, आपको यहाँ पे अपना पासवर्ड डालना है, जो पासवर्ड आप डालना चाहते हैं, डाला था आपने जो कि पहले रजिस्ट्रेशन से समय आपको डालना है। उसके बाद जो ये कैप्चा जो कि आपके हर समय जो कि अलग अलग आएगा, जो कि मेरे सामने अभी ये आ रहा है वो सब आएगा, उसमें डाल देना है और साइन इन पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जब आप इसे लॉगिन कर लेंगे तो लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का डैशबोर्ड आ जाएगा, जहां पे आपका नाम पूरे सभी डिटेल आपके सामने यहाँ दिख जाएगी, जैसे आपका नाम, आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका। तो हमको क्या करना है, इस फॉर्म में जो कि अप्लाई करना है वो करंट वैकेंसी भी हमको यहाँ दिख रही है, क्योंकि हम पे हम जैसे क्लिक करेंगे तो हमारे कोई वैकेंसी यहाँ पे दिखनी स्टार्ट हो जाएगी। तो हमें यहाँ पे अप्लाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे अप्लाई वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये सभी एडवर्टीजमेंट भी आ जाएगी और पोस्ट का जो कि कोड है वो भी आ जाएगा और पोस्ट का जो नाम है जिस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और ओपनिंग डेट कब है और लास्ट डेट कब है, ये सभी यहाँ पे आपको और फीस कितनी कितनी है सभी आपको यहाँ पे दिखा दी जाएगी। यहाँ पे आप जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं वो यहाँ पे आप, आपको मिल जाएगी। जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ पे पटवारी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ अप्लाई नाउ पे आप पे यहाँ पे क्लिक करना होगा। और अगर नोटिफिकेशन पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक करके पीडीएफ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे इस वाले पे तो आपके पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी, तो इसकी आप डिटेल भी यहाँ पे ऑनलाइन चेक कर पाएंगे। उसके बाद आपके सामने डिटेल पूरी आ जाएगी, आपके जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं सारी चीज़ें आपको यहाँ पे दिख जाएगी। आपका नाम, आपके पिता का नाम, मदर नेम जो कि आपने पहले प्रोफाइल के सामने आपने जो भरा था सभी आ जाएगा। आपको यहाँ पे आपको अपना एड्रेस डालना है जो कि आपका एड्रेस है और अपना पिन कोड डालना है। अगर ये सभी आपका सेम है तो सेम पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है, तो ये ऑटोमेटिक यहाँ से पूरा ले लेगा। उसके बाद कैटेगरी, किस कैटेगरी के आप आते हैं, जैसे उस कैटेगरी को आपको सिलेक्ट करना है। जैसे कि ओबीसी आते हैं तो ओबीसी आपको सिलेक्ट करना है, एसटी से आते हैं और यूआर, जो भी आपको ऑप्शन यहाँ मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आ जाती हैं सब कैटेगरी। आप किस सब कैटेगरी में अगर इसमें आते हैं तो आपको ये ऑप्शन सेलेक्ट करना है, नहीं तो आपको ये सभी छोड़ देना है। उसके बाद you are the board of any other, अगर आपका कोई एनी बोर्ड से अपनी एजेंसी से हैं तो इसको आपको यहाँ पे करना हो यस कर दीजिए, नहीं तो नो पे क्लिक कर दीजिए। उसके बाद डिक्लेरेशन पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद आपको सबमिट करना है, क्योंकि ये फॉर्म जो कि है पाँच स्टेप में कंप्लीट होगा, यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये पहला स्टेप है।
उसके बाद जब भी आपने यहाँ पे ओबीसी सर्टिफिकेट ओबीसी अगर सेलेक्ट किया है या एसटी एस कुछ भी सेलेक्ट किया है तो यहाँ पे आपसे पूछेगा कि आप कैटेगरी पूछेगा कि आप दिल्ली के हैं या दिल्ली के आउटसाइड का आपके पास है, तो ये दिल्ली आउटसाइड के हैं तो इस पर आपको टिक कर देना है। उसके बाद जो कि आपका सर्टिफिकेट नंबर है वो भी आपको यहाँ डालना होगा और किस डेट को वो इशू करेगा वो भी आपको यहाँ डालना है और सर्टिफिकेट इशू की जो किस गवर्नमेंट द्वारा किया गया है वो और किस ऑथोरिटी द्वारा इसे किया गया है वो भी आपको यहाँ डालना होगा, जो आपके सर्टिफिकेट पे लिखा होगा। और डालने के बाद आपको सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद सेकंड स्टेप आपके सामने खोल के आ जाती है। सेकंड स्टेप में आपको क्या करना है, आपको क्या करना है, अपना फ़ोटो अपलोड करना है सेकंड स्टेप में, जो कि फाइव इंटू सेवन इंच की साइज़ का होना चाहिए, जो कि पोस्ट कार्ड साइज़ की फ़ोटो इसमें जो कि मांगा है वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। यहाँ पे आपसे फाइल चूज करना है और अपलोड करना है। उसके बाद नीचे आता है कॉपी ऑफ सिग्नेचर, आपको अपना सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर का भी इंस्ट्रक्शन आपको दिया हुआ है, इस साइज़ में होना चाहिए और 40 के बी से ये ऊपर नहीं होना चाहिए। उसके बाद जो कि आपका आता है, जो कि आपका है, जो कि आपका लेफ्ट थंब है, लेफ्ट थंब का भी यहाँ पे दे रखा है किस तरह से आपको लेफ्ट थंब जो कि आपको अपलोड करना है उसका भी साइज़ दे रखा है और इसको यहाँ चूज करके आपको अपलोड कर देना है। उसके बाद अगला आता है आपका जो कि है राइट थंब। राइट थंब भी आपको यहाँ अपलोड करना होगा। राइट थंब के लिए आपको इसमें साइज़ दी हुई है, पिक्सल यहाँ दिए हुए हैं, पिक्सल आपको देख, इसके लिए मैं एक वीडियो बना दूंगा तो आप वीडियो भी आप उसे देख लीजिएगा, जिससे आपको रिसाइजिंग करने में प्रॉब्लम नहीं होगी। उसके बाद ये जो कि स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। इसमें जो कि फ़ोटो की जो रिसाइजिंग है 50 से 30 के बी के बीच में ही रिक्वायर्ड है। रेवोल्यूशन भी दिखाए हुए हैं 480 से लेकर 672 में, तो इसमें आपको ये अपलोड करना है, तो मैं आपको करके बता देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको जो कि फ़ोटो सेलेक्ट करना है, चूज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। सेलेक्ट करने के बाद जहाँ भी आपका फ़ोटो है वो आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसमें लार्ज कर देता हूँ यहाँ से, जैसे कि फ़ोटो ये है, इसको सेलेक्ट कर लेना है और ओपन पे क्लिक कर देना है। और ओपन पे क्लिक करने के बाद अपलोड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद जो कि आपकी फ़ोटो जो कि अपलोड हो जाएगी वो आपको इस तरीके से दिखने लग जाएगी। उसके बाद आपको चूज़ करना है अपना सिग्नेचर, तो यहाँ पे चूज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जहाँ भी आपका सिग्नेचर है, जैसे सिग्नेचर ये रहा, इस पर सेलेक्ट करना है और ओपन पे आपको क्लिक कर देना है और फिर से अपलोड पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ये आपका सिग्नेचर भी आपका अपलोड हो जाएगा। उसके बाद चूज आपका लेफ्ट थंब, आपका लेफ्ट थंब आपको चूज़ करना पड़ेगा। जैसे कि मैंने डेस्कटॉप पर लगा दिया है लेफ्ट थंब के नाम से, इसको आपको सेलेक्ट करना है और ओपन पे क्लिक कर देना है और अपलोडेड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका जो कि लेफ्ट थंब भी आपका अपलोड हो चुका है। उसके बाद आपको यहाँ पे चूज़ करना है जो कि आपका राइट थंब है। राइट थंब ये मैंने यहाँ पर राइट नाम से रख रखा है, तो राइट पे यहाँ जाना है और ओपन पे क्लिक कर देना है और अपलोडेड पे आपको क्लिक कर देना है।
उसके बाद जबकि आपका लेफ्ट थंब, राइट थंब, आपका सिग्नेचर, आपका फ़ोटो सभी अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद जो कि नेक्स्ट स्टेप खुलेगा आपका क्वालिफिकेशन, आपको यहाँ पे क्वालिफिकेशन सेलेक्ट कर लेना है। चलो जैसे मान लीजिए ग्रेजुएशन आप डाल रहे हैं, उसके बाद graduation degree as recognise institute of equivalent, मतलब कोई भी इंस्टीट्यूट जो कि आपसे एफिलिएटेड है, मतलब डिग्री आपको मिल रखी है, तो उस पर यहाँ पे आपको इसको सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने यहाँ पे percentage up to the decimal में आपको परसेंटेज डाली है, मतलब परसेंटेज कितनी आई है आपकी वो यहाँ पे आपको डाल देना है। उसके बाद आपका यूनिवर्सिटी, किस यूनिवर्सिटी से आपने वो ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है वो, और आपको यहाँ पे अपना जिस स्टेट से आपने सेलेक्ट किया, स्टेट से किया है वो डाल देना है। और पासिंग मंथ आपको यहाँ डालना होगा और पासिंग ईयर भी आपको यहाँ से सेलेक्ट करके डालना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे इंसर्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, अगर आप और भी डेट डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, अगर कुछ एडिट करना चाहते हैं तो फिर से ये एडिट कर सकते हैं। डू यू वांट टू या फाइनल सबमिट, क्या आप फाइनल सेव करना चाहते हैं तो आपको फाइनल सेव पे यहाँ क्लिक कर देना है। उसके बाद आपका डाटा सेव का ऑप्शन आ जाएगा, इसे ओके पे आपको क्लिक कर देना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले स्टेप पे आपको क्लिक कर देना है नीचे। उसके बाद आपके सामने एप्लीकेशन पोस्ट पटवारी के लिए जो कि आपने भरा था सारी डिटेल आपके सामने आ जाएगी, जो कि आपने सभी डाली है, तहसील सभी डाली है। उसमें जाके पर्सनल एडिट भी कर सकते हैं या एडिट फोटो में करना चाहते हैं वो भी कर सकते हैं, या पे फॉर या सारा हो चुका है या क्वालिफिकेशन कुछ भी एडिट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। उसके बाद हम क्लिक करेंगे इसके ऊपर pay online and submit final application पर, इस पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद क्या होगा कि आपके पास यहाँ ऑप्शन आ जाएगा कि ऑनलाइन पे का, कि आपको अगर पेमेंट रजिस्ट्रेशन आप देखना चाहते कर सकते हैं, और जो पटवारी के लिए जिसने आपने अप्लाई किया जिसके लिए वो आपको दिखा देगा, तो पे ऑनलाइन पे आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है। इसके बाद जो कि अंतिम प्रोसेस है, इसमें आपको ऑनलाइन पेमेंट करना है सौ रुपये का, क्योंकि आपने मैंने जो कि भरा था कि ओबीसी कैटेगरी के लिए, जो कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी के लिए सौ रुपये फ़ीस रखी गई थी, और जो कि बच्चा आता है जो कि एस टी एस सी उनके लिए कोई फ़ीस नहीं कर रही, उनके लिए यहाँ से ऑलरेडी उनका पहले ही प्रिंट आ जाएगा।
तो इस तरह से आपका जो कि डिटेल आपके सामने ये जो कि सभी आ जाएगी। उसके बाद सारी आपका पेमेंट जो कि अमाउंट सौ रुपये का करना है, इस वेबसाइट पे आपको क्लिक करना है और पे नाउ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे पे नाउ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऑप्शन आ जाएंगे, एस बी I ई पे है, तो आप कोई भी कार्ड से आप कर सकते हैं। जैसे कि आपके पास जो भी कार्ड है उससे आप पेमेंट कर सकते हैं, जैसे डेबिट कार्ड, इंटरनेट बैंकिंग या भीम भीम यू पी I से भी आप इसमें कर सकते हैं। तो मतलब आपको ज़रूरी नहीं है कि आपके पास एस बी I card हो, आप किसी भी कार्ड से आप इसमें जो कि पेमेंट है आप इसमें कर सकते हैं। और पेमेंट करने के बाद अपना जो कि आपकी ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका जो कि प्रिंट आ जाएगा, इस तरह से आप प्रिंट ले सकेंगे। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरह से आप DSSSB का जो कि फॉर्म भर सकते हैं, जिसमें जो कि जो कि टोटल पोस्टें हैं जो कि सात हज़ार से ज़्यादा वैकेंसीज हैं, इसमें ऑनलाइन फॉर्म किस प्रकार भरना है मैंने आपको पूरा बताया। तो फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए अपने फ्रेंडों के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।